हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पे अभी ये देखिए इवनिंग का टाइम हो रहा है और अभी मैं बना रही थी ये बहुत अच्छा सा एक रेसिपी। तो ये ना उड़द की दाल था, तो रेसिपी तो वैसे मैंने <laughs> शेयर किया हुआ है बहुत बार, तो मैं बना रही थी तो मैंने कहा कि चलो ये थोड़ा सा जो है इसको मैं रिकॉर्ड करके आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। तो ये उड़द दाल है, उड़द दाल को मैं भिगो के इसके जो है दही बड़े बना रही हूँ, क्योंकि मुझे ना दही बड़े जो है बहुत पसंद आते हैं और मतलब सभी को पसंद आ जाते हैं दही बड़े, और मैं अच्छे से मतलब बनाओ तो बच्चे भी खा लेते हैं। तो वैसे तो मैं कोशिश करती हूँ अच्छे से अच्छे बनाने का, तो इस बार ना बहुत अच्छा से बना था। यहाँ पे ये देखिए, ये उड़द दाल को पीस के मैंने ना बहुत अच्छी तरह से फेंटा था, मतलब लगभग पंद्रह मिनट तक जो है मैं फेंटी थी इसको, और बहुत अच्छी तरह से ये फेंट भी गया था। तो ये देखिए मैं बड़ा बड़ा अभी जो है इतने बड़े बड़े और हाथों से ना बहुत इजी तरीके से ये उठ जा रहा था, और अभी मैं कढ़ाई में डाल के तलते जा रही थी। तो यहाँ पे अभी ये देखिए ये सारे जो है मैंने तल लिया था, कुछ तो मैंने छोटे-छोटे कुछ बड़े-बड़े तला था। और ये येलो येलो किस लिए दिख रहा है, क्योंकि मैं ना इसको जो है सरसों के तेल से तली थी, तो इसी वजह से थोड़ा सा जो है येलो येलो दिख रहा है। तो अभी मैं गर्म पानी में भिगोने के लिए रख दी हूँ दही, इसको बड़े आधा ही मैंने भिगोया है, उसके बाद जो है बाद में भिगो लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए दही को भी मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है चीनी डाल के। और ये देखिए मैं अभी लगा लेती हूँ प्लेट। तो अभी मैं इसको थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए थे ये बड़े जो है बहुत ज़्यादा, तो इसको मैं अभी प्लेट में लगा दी हूँ और इसमें डाल देती हूँ ये दही, जो कि बहुत अच्छी तरह से ये भी फेंटा फेंटा था मैंने। और यहाँ पे ये देख देखिए हरी चटनी, मीठी चटनी, ये सब मैं डाल देती हूँ। भुना हुआ मिर्च मिर्ची का ये पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा ये काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा वाइट नमक और ये काला नमक, ये सब डाल के और ये देखिए मेरे दही बड़े जो है तैयार है और बहुत अच्छा लगा था, बहुत टेस्टी बना। तो आप लोग को खाने का मन कर रहा है ना, तो जल्दी से बनाइए दही बड़े और खाइए।
क्या हो रहा है? हम्म? सारा होमवर्क बनाओ। यहाँ पे जितना कॉपी है सारे में तुम्हारा जो है होमवर्क मिला हुआ है।
इसीलिए तो हम लाए होमवर्क बनाने के लिए ही तो लाए।
हैं? सारा बनाना है और जल्दी। और अभी तुमको याद भी करना है कुछ।
ठीक ठीक है हमको फिर मोबाइल देंगे ना।
मोबाइल क्या करेगा?
हम देखेंगे।
ये करने के बाद हाँ ये करने वाला
हैं? हाँ हाँ। हाँ ये सब होमवर्क बनाएगा फिर आ, क्या कहते हैं सिलेबस में से एक ठो याद करना है पोयम वो याद करेगा फिर तुमको मोबाइल मिलेगा एगो कार्टून देखने के लिए ठीक है ना?
एक नहीं हम इतना तो होमवर्क बना रहे एक दो चार पाँच छः और ये सात सात वीडियो देखेंगे।
सात वीडियो देखेगा। चलो पहले तो होमवर्क बनाओ कंप्लीट करो।
और हाँ दही बड़े बनाने का तरीका बस आप उसको फेंटने में ही उसको जो है बहुत टाइम लगाना पड़ेगा और बहुत अच्छी तरह से फेंटना पड़ेगा, फिर दही बड़े जो है बहुत अच्छे से बन जाएँगे। तो अभी यहाँ पे बच्चे का पढ़ाई हो गया था तो मैं बोल रही थी दही बड़े खा लो तो वो खा रहे थे नीचे, मैं बोल रही थी ऊपर आ जाओ, वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, पर वो लोग जो है नहीं आ रहे हैं। तो मैं उन लोग को चाहती हूँ बच्चों को लाने के लिए तो पता नहीं बच्चे आते ही नहीं हैं कैमरे के सामने आते ही नहीं हैं। तो कोई कोई मुझे बोलते हैं कि आप खाली अपना ही फेस दिखाती हो, अपने बच्चों को नहीं दिखाती हूँ। तो मैं बोलती हूँ, पर मेरा शौक़ नहीं लगा है, मैं ये मेरा मजबूरी है, बस बच्चे नहीं आने खोजते, बस उन लोग का मन नहीं करता है। मैं भी उनको जो है ज़बरदस्ती नहीं करती हूँ, मैं बोल देती हूँ जैसे तुम लोग का मर्ज़ी। तो डुग्गू आ जाता है, इसी वजह से मैं डुग्गू को ज़्यादातर जो है मेरे वीडियो में आता है। तो यही है। और यहाँ पे मैं आटा गूंद रही थी रात का डिनर बनाने के लिए, तो यहाँ पे आटा गूंद ली थी मैं। और ये देखिए यहाँ पे ना मैं बना रही थी पराठे, और ये पराठे किसका बना रही थी मैं ना, ये मसाला वाला पराठा बना रही थी, क्योंकि आ, इनके लिए तो चावल दाल सब्जी रखा हुआ है दोपहर का, और दही बड़े भी है, और अभी मैं कुछ ही पराठे बना रही हूँ बच्चों के लिए, एक दो करके जितना खाएंगे उतना मैं बना देती हूँ। तो ये पराठे मैं कैसे बना रही हूँ ये देखिए, सबसे पहले मैं इसमें थोड़ा सा ऑयल, थोड़ा सा नमक डाल के इसको अच्छी तरह से गूंद ली थी, और इसमें अभी मैं डाल देती हूँ मसाले। तो सबसे पहले घी मैंने डाल दिया है, भुना हुआ जीरा पाउडर, भुना हुआ मिर्ची पाउडर थोड़ा थोड़ा करके मैं डाल देती हूँ, चाट मसाला, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। तो ये सब डाल के ना अच्छी तरह से इसको जो है इस स्क्वायर शेप में मैं बना रही हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरीके से मैंने बेल लिया है। अब मैं इसको ना बहुत अच्छी तरह से इसको सेंक लूँगी। तो इस तरीके के पराठे ना आप जो है बच्चों के लंच में बना के दे सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है, मतलब खाने में अच्छा लगता है मसाला वाला पराठा। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे अभी ये देखिए मेरे पराठे जो है बन गए थे। इसको मैं घी में या ऑयल में आप जिससे भी सेकना चाहते हो सेक सकते हो। तो मैं यहाँ पे घी डाल दे रही थी। तो यहाँ पे ये देखिए बहुत अच्छी तरह से ये सीख चुके थे। और थोड़ा सा पराठे बनाने में टाइम लगता है, रोटी इतना जल्दी नहीं बनेगा, पराठा बनाने से थोड़ा सा टाइम लगता है। पर ना हाँ अच्छा भी लगता है मसाला वाला पराठा या कोई भी आप पराठे बनाओ ना, थोड़ा सा टाइम लगता है। तो ये देखिए मेरे पराठे अभी बन चुके थे, इसको मैं अभी अच्छी तरह से काट देती हूँ और बच्चों को दे देती हूँ। और धनिया पत्ता का चटनी भी रखा हुआ था तो अभी चटनी के साथ ही जो है खा लेंगे बच्चे। और बस ये देखिए मेरे पराठे जो है अभी तैयार है, मसाला वाला पराठा। तो धनिया पत्ता का चटनी भी मैंने रख दिया है।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो कल के बाद जो है वीडियो, कल मैं कुछ भी कंटिन्यू नहीं कर पाई। एक ही बार आज मैं अभी मिल रही हूँ, मॉर्निंग का भी जो है ग्यारह बज गया है करीब। और अभी मैं जा रही हूँ, नाश्ता मैंने नहीं किया है, जा रही हूँ नाश्ता करने। तो आज ना नाश्ते में जो है मैं करूँगी, अब मैं चावल को फ्राई करने वाली हूँ। ये देखिए इसमें ना चावल है, इतना सारा चावल जो है रखा हुआ है कल का। तो कल क्या हुआ ना, कल ये आए ड्यूटी से, तो फिर ये जो है चावल नहीं खाए, तो दही बड़े बना था तो वो खाए और फिर कुछ मतलब चावल नहीं खाए तो चावल रह गया था, तो वही जो है आज मैं अभी फ्राई करने वाली हूँ। तो मॉर्निंग में तो और भी बनी थी आलू की सूखी वाली सब्ज़ी और रोटी, तो बच्चे लेके खा के गए, ये भी <laughs> लेके खा के गए। तो अभी मैं बना रही हूँ अपने लिए चावल फ्राई। तो चावल फ्राई ना मैं बनाऊंगी इसमें मतलब प्याज, मिर्ची, टमाटर वगैरह डाल के ऐसे बनाऊंगी, ऐसे मैं ज़्यादातर करती हूँ। और ये देखिए काफ़ी दिन बाद ना मैंने ये वाला जो है कुर्ती पहना है, क्योंकि ये वाला जो कुर्ती है ना, ये मतलब इसका जब मैं मंगाई थी ना तो इसका शाइनिंग ना बहुत अच्छा आ रहा था नया में, और फिर कुछ दिन पहनने के बाद इसका शाइनिंग जो है बिल्कुल भी चला गया है, तो पहनने का ना मन नहीं करता है। और ये जो है नया जब से लिए तब से मुश्किल मुश्किल दस बारह बार भी मैंने जो है नहीं पहना है इसको, और पहनने का मन नहीं करता है, और शाइनिंग जो है चला गया इसका। ये देखिए, तो कभी कभी मैं पहनती हूँ, बिल्कुल भी ठीक है, पर रियोन का है ना तो थोड़ा सा जितना बार आप भिगाओ ना तो उतना बार जो है ये हो जाता है, मुड़ जाता है। तो यही है। और अभी चलिए मैं चावल फ्राई कर लेती हूँ, और उसके बाद जो है अभी मैं खाना बनाऊंगी थोड़ी देर बाद, क्योंकि उस तरीके से कुकर में सब कुछ डाल के जो है आलू दाल चावल उसी तरीके से मैं बनाने वाली हूँ। थोड़ी देर बाद बनाऊंगी, पहले मैं अभी नाश्ता वगैरह कर लेती हूँ। मैंने चाय तो पी लिया है, पर अभी मैं चावल फ्राई करके खा लूँगी। उसके बाद जो है उसी तरीके से सेम मैं बनाने वाली हूँ कुकर में दाल चावल। तो जल्दी मैं बना देती हूँ, जल्दी बन जाता है और थोड़ा सा ही बनाना पड़ता है, बच्चे थोड़े थोड़े ही खाते हैं, तो इसी वजह से।
तो यहाँ पे अभी ये देखिए मैंने चावल को जो है फ्राई कर लिया था। इसमें अभी मैं ये अपने लिए निकाल रही हूँ और बच्चे को अभी काफ़ी टाइम है आने में तो मैं अभी खा लेती हूँ। और ये चावल ना ज़्यादा था तो अभी मैं कम ही बनाऊँगी लंच में, जो भी मुझे अभी दाल चावल बनाऊँगी तो कम बनाऊँगी, क्योंकि अभी बच्चे का भी इसमें से हो जाएगा। तो बस मैं अभी खा लेती हूँ पहले और उसके बाद जो है यहाँ पे ये देखिए मैंने बना लिया था ये दाल चावल और आलू बॉईल करने दे दी थी तो ये भी बन गया था। और मैंने ना इस कुकर में बनाया था क्योंकि ये जो कुकर है ना ये थोड़ा सा बड़ा है और जो मेरा छोटा वाला कुकर है वो तीन लीटर का है तो उसमें ना ज़्यादा बड़ा वाला कटोरी नहीं आ पाता है जैसे चावल बनाने के लिए। तो इसमें ना इतना बड़ा कटोरी जो है आ गया था तो एक थाली जो है चावल हो गया था तो सही है। मतलब आपके पास पाँच लीटर का कुकर है ना तो आप दाल चावल बहुत ईजी तरीके से मतलब दो लोगों के लिए आप बना सकते हो। तो यहाँ पे ये देखिए इतने सारे चावल बड़े कटोरे में मैंने बनाया था तो इतना बन गया था। और छोटे कटोरे में मैं बनाती हूँ कुकर में तो थोड़ा सा बनता है, पर हाँ बच्चों का हो जाता है। तो ये थी आज की मेरी लंच, ये मेरा बन गया था और आज की मेरी ये वीडियो थी। तो कैसा लगा आप सबको? अगर आप सबको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करके ही जाइएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और हाँ मेरे वीडियो को भी फुल वॉच कीजिएगा। Thank you, bye bye.